Hello friends, welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम nifty 50 और Bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में nifty 50 और Bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप nifty 50 या Bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सकें। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर्स एक्टिव है, सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। इसी के साथ में डेरिवेटिव्स को किस तरह से टेक्निकल पैटर्न्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करना चाहिए, इसे कवर करते हुए भी वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, जहां पर आपको सिल्वर, गोल्डन, प्लैटिनम ये तीन मेंबरशिप ऑफर किए जाते हैं। nifty 50 और Bank Nifty का फ्यूचर का डेली Levels हम यहाँ पे आपको देते हैं with the F I I activities. और अगर आप प्लैटिनम मेंबरशिप लेते हैं तो डेफिनेटली मैं मेरा कोई भी एक ट्रेड लाइव मार्केट में आपके साथ में शेयर भी करता हूँ।
इसी वीडियो के अंदर में आपको कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ। दोस्तों, इस चैनल की शुरुआत।
सो दोस्तों, शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। इंडिया विक्स 20.62 आज यहाँ पे थोड़ा मार्जिनल गेन देखने को मिल रहा है इंडिया विक्स के अंदर में। और फिर उसी तरह से मार्केट भी रेड ही नजर आ रहे हैं हमें। एक्सपायरी थी और एक्सपायरी <clears throat> बहुत ही टाइट एक्सपायरी थी, इनफैक्ट अगर बोला जाए तो गलत नहीं होगा। अ, 96 पॉइंट का लॉस हुआ है Nifty के अंदर में 11,312, बट ये और इवन अगर आप देखेंगे Bank Nifty 286 पॉइंट का लॉस। तो मैं क्यों बोल रहा हूँ टाइट एक्सपायरी था, रीजन बीइंग आफ्टर जब गैप डाउन ओपन हुआ उसके बाद में कितना पॉइंट स्विंग हुआ वो देखने लायक है। लगभग लगभग 70 पॉइंट्स का स्विंग यहाँ पे देखने को मिला है। क्लोजिंग कहाँ हुई है? क्लोजिंग 11,300 के ऊपर हुई है। बहुत बढ़िया बात है Nifty के अंदर में, जो कि फॉरेन मार्केट जो थे इतने वीक नजर आ रहे थे, हांगकांग का मार्केट इतना गिरा हुआ नजर आ रहा था, उसके बावजूद हम 11,300 बचा लिए। ये बहुत बड़ी बात मानी जानी चाहिए Nifty के लिए और बहुत स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन समझ में आना चाहिए Nifty के लिए कि यहाँ पे कितना आपको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो Nifty के अंदर में बाय ऑन डिप्स वाली स्ट्रेटजी सही बैठ रही है। Bank Nifty 21,999.45 यानी एग्जैक्टली 22,000 के पास में क्लोजिंग दिया हुआ है Bank Nifty ने।
ओपनिंग नीचे हुई थी 989 पे एंड लो बनाया 886 का, हाई बनाया 79 का, लगभग लगभग 200 पॉइंट्स का मूवमेंट यहाँ भी देखने को मिला। सो, जो एक्सपेक्टेशन था कि मार्केट हो सकता है 300-400 पॉइंट मूव करे, उतना मूवमेंट देखने को मिला नहीं हमें। अब ऊपर जाने की कोशिश हुई, 22,075 पे प्रेशर आया, नीचे 21,880 के आसपास में सपोर्ट मिला। इसी रेंज में पूरा Nifty और Bank Nifty आज काम करते रह गए। सो ट्रेड क्या लिया था एग्जैक्टली कल के दिन में जो ट्रेड लिया था आज के लिए, जो मैंने शेयर नहीं किया था, वो बेसिकली हमने कल जो मेरे प्लेटिनम ग्रुप में वहां पे हमने शेयर किया हुआ था twenty one thousand four hundred C, sorry twenty two thousand four hundred C and twenty two thousand three hundred P, यहाँ पे हमने प्रॉफिट बुक किया। और जो एक्सपायरी ट्रेड हमने लिया था twenty two thousand P and twenty two thousand C का, यहाँ पे हमें लॉस बुक हुआ हुआ है। सो, आज की एक्सपायरी में हमें लॉस मिला। मैक्सिमम अभी तक सारी एक्सपायरी प्रॉफिटेबल थी, पहला एक्सपायरी जिसके अंदर में लॉस हमें हुआ है। और definitely when you trade in expiry loss ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं। ओवरऑल प्रॉफिटेबल पोजीशन है अभी भी। सो, अब ये this is the one two three four fifth six, so out of thirty seven this is a six trade जहां पे हमें लॉस हुआ है। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे यूट्यूब प्लेटिनम मेंबर्स हैं, आपको ये ट्रेड मिलता रहता है ऑनलाइन लाइव मार्केट में। अगर आप हमारे यूट्यूब प्लेटिनम मेंबर्स नहीं हैं तो हमारा यूट्यूब प्लेटिनम मेंबरशिप आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए या व्हाट्सअप के ऊपर में मैसेज देखने के लिए आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या तो मेल भी भेज सकते हैं। चलिए देख लेते हैं आने वाला वीक किस तरह का हो सकता है Nifty and Bank Nifty का। So this was the screenshot basically जो हम लोग ने शेयर किया था, executed this 937। So let's talk about Nifty and Bank Nifty. बहुत ही नैरो रेंज के अंदर में काम हुआ है, जो आप देख सकते हैं प्राइस एक्शन इस लेवल के आसपास हमें देखने को मिला है, नीचे की तरफ सपोर्ट मिला है एंड then उसी रेंज के अंदर में काम करते हुए नजर आए। सो एग्जैक्टली क्या आज का one of kind of gap down opening हुआ था ये, और ये इंडियन मार्केट वीक है ऐसा नहीं हुआ था, एजीआर के न्यूज़ पे ऐसा नहीं हुआ था। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि हांगकांग मार्केट, विदेशी जो मार्केट है एसजीएक्स ऑलमोस्ट डेढ़ सौ पॉइंट नीचे चल रहा था, इसके लिए हुआ ओपन हुआ। सो क्या होना चाहिए अब इसके अंदर में, किस तरह से काम करना चाहिए? कैंडल आप देखेंगे तो candle definitely no doubt in that lower low बना रहा है, लेकिन 11,300 को सपोर्ट कर रहा है, ये बढ़िया बात है। शॉर्ट नहीं क्रिएट करना चाहिए, this is what I feel currently, short नहीं क्रिएट करना चाहिए। अगर किसी भी रीजन की वजह से 11,250 के आसपास में मिलता है, अ गुड बाय इनिशिएट किया जा सकता है 11,250 के पास में, अब बाय इनिशिएट किया जा सकता है। स्टॉप लॉस रखना है तो स्टॉप लॉस 15-20 पॉइंट का स्टॉप लॉस रख के काम किया जा सकता है इसके ऊपर में, this is what I feel. लेकिन शॉर्ट्स नहीं बनेंगे, शॉर्ट्स यहाँ पे बनते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। Option Chain देख लेते हैं, Option Chain में किस तरह से काम हुआ है। And let me check option chain, 27 August के Option Chain की हम बात कर रहे हैं। And this is very much important now because it is monthly expiry. आपका जो मंथली क्लोजिंग है उसकी बात यहाँ पे हो रही है। सो, आपको वॉल्यूम्स थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलेगा यहाँ पे। At the money 11,300 and look at the volume, look at the open interest data.
23,855, 23,000, माफ करिए 29,855 एंड 23,949 का हमें ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ है? अभी भी 11,500 पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ देखने को मिल रहा है? सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 11,400 पे देखने को मिल रहा है and third highest open interest हमें 11,300। So if you can recollect, हमने पहले ये डेटा के बारे में बात किया था कि हर 100 पॉइंट के ऊपर में आपको सपोर्ट मिलेगा, रेजिस्टेंस मिल रहा है। यहाँ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ है? 52,043, कहाँ पे? 11,000 पे। Second highest open interest 11,200 and third highest open interest आपको एट द मनी ना 11,300 पे देखने को मिल रहा है। सो एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे तो आपको 11,200, सिर्फ 11,100 नई पिक्चर में, बाकी सब देखने को मिल रहा है। सो रेंज क्या है? 11,500 से 11,000 एक रेंज है, बड़ी रेंज है। छोटी रेंज क्या है? 11,200 से लेके 11,300 की छोटी रेंज देखने को मिल रही है। Nifty के अंदर में एज I said अगर 250 के आसपास में मिलता है बाइंग अपॉर्चुनिटी है, 500 के आसपास में मिलता है तब सेलिंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। फिलहाल सेलिंग अपॉर्चुनिटी नहीं दिख रही है Nifty के अंदर। Nifty काफी स्ट्रांग दिख रहा है, इतना वीक मार्केट होने के बाद में भी 300 संभाल लेना बड़ी बात है। दो 98 पॉइंट का या ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का लॉस है, बट इवन then बहुत बढ़िया तरीके से 11,300 को सपोर्ट किया गया है। सेम वे बहुत ही छोटे रेंज के अंदर में आज काम करते हुए bank Nifty नजर आया हुआ है। इनफैक्ट ये फ्राइडे था, देन मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे के, ये वेडनेसडे आपका, तो बहुत ही छोटे रेंज में bank Nifty काम कर रहा है because of the AGR news. एक बार एजीआर का न्यूज क्लैरिटी आ जाए तो फिर मूवमेंट होना यहाँ पे चालू हो, और इसके चलते हुए स्ट्रैडल में भी पैसा नहीं बन रहा है। डेली मूवमेंट अगर देखें तो किस तरह का lower low definitely red body बनी है जहां से ओपनिंग हुई थी उसके नीचे गए, दो लेवल्स के बीच में क्लोजिंग हुई है। 21,600 gonna be a very important support here. 21,600 के नीचे जाते हैं तो समझ जाइएगा कि हमारा ट्रेंड जो है रिवर्स हो चुका है। एनी हाउ अगर 21,735 के आसपास से मिलना चालू होता है तो आप वहां से बाई कर सकते हैं with this stop loss of 21,527। ये बहुत ज़्यादा डीप स्टॉप लॉस हो जाएगा। So let's wait for this level 21,668 and stop loss 20, yes 21,593 के आसपास में स्टॉप लॉस रख के काम किया सकता है। ऊपर की तरफ हर लेवल के ऊपर में प्रेशर है, अगर 22,200 प्लस मिलता तो एक बार सेलिंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है, एंड अगर उसके ऊपर मिलता तो डेफिनेटली सेलिंग अपॉर्चुनिटी बनते हुए नजर आएगी, क्योंकि अभी फिलहाल bank Nifty एक रेंज में अटका हुआ है। We know it very well. Let's talk about bank Nifty. Closing कहाँ हुई है? एग्जैक्टली 22,000 पे क्लोजिंग हुई, तो यहाँ पे नंबर्स देखने को आज मिलेंगे हमें, uh, क्योंकि 500 का मल्टीपल है तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे नंबर देखने को मिलेंगे। Let's talk about this, let's talk about 22,000।
22,271 लॉट्स का ओपन इंटरेस्ट। सेकंड अगर आपको देखना हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे है, 23,000 पे, 26,000 का एंड 24,000, 22,500 पे। So this are the three highest open interest on call side. Put side में देखिए आपको हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ देखने को मिल रहा है। क्या पुट साइड में उतना हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है? बिल्कुल नहीं, पुट साइड में उतना हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल ही नहीं रहा है। इनफैक्ट हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट में हम फिलहाल के टाइम पे बैठे हैं पुट साइड में, यानी 22,000 हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट नजर आ रहा है फिलहाल। उसके बाद में सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको यहाँ मिलेगा which is 21,500 and then 21,000। So हम पुट साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट पे बैठे हैं, यानी 22,000 के नीचे अगर हम जाना चालू करें और थोड़ा सस्टेन करें तो हो सकता है हमें 21,600 के Levels भी देखने को मिल सकते हैं। रेंज क्या हो सकती है? I feel आपका रेंज 21,500 से 22,500 के बीच का होना चाहिए। और बड़ा रेंज क्या होगा? बड़ा रेंज आपका 21,000 से लेके 23,000 के बीच का होना चाहिए Bank Nifty के अंदर में। सो दोस्तों ये बात हो गया Nifty और Bank Nifty का। कुछ स्टॉक जिसके बारे में मैंने कल डिस्कशन किया हुआ था, स्टॉक के अंदर में परफॉर्मेंस कैसा हुआ, we can see it. Glenmark, Century Textile, Amara Raja battery, Sun TV हमने परसों बात किया था थर्टी थ्री रुपीज़ का, जिसके अंदर में पॉइंट्स का आज गेन देखने को मिल रहा है यहाँ पे। सो this are the stock जिसके बारे में हमने बात किया हुआ था। uh, कल के स्टॉक के बारे में मैंने कोई अभी स्टॉक नहीं निकाला हुआ है क्योंकि मार्केट आज डाउन था, इसके लिए रियल ट्रेंड में आपको कोई भी स्टॉक देखने को मिलेगा नहीं मिलेगा। uh, कल मॉर्निंग में लाइव मार्केट के अंदर में विल ट्राई कि दो तीन स्टॉक निकाले जिसके अंदर में इंट्राडे काम किया जा सकता है। सो गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो में कुछ पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। अगर वीडियो में कुछ पसंद नहीं आया तो रिक्वेस्ट करेंगे उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, so that we can improve our self. At the same time अगर आपको ये सीखना है कि डेरिवेटिव्स में ट्रेड कैसे करना चाहिए, कॉल कैसे लेना चाहिए या आइडेंटिफाई कैसे करना चाहिए स्टॉक, तो आप हमारा ऑनलाइन प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं जो कि थर्टीएथ अगस्त से शुरुआत होने वाला है। So guys thank you very much for watching this video. Hope आने वाला वीक आपके लिए जोरदार और बहुत ही बढ़िया हो। Good night.